नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। जन्माष्टमी, तुलसी का पत्ता चुपचाप रख दें इस जगह, आपकी सात पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने भादव माह में रोहिणी नक्षत्र वृषभ लग्न में जन्म लिया था और इस बार जन्माष्टमी 19 अगस्त को पड़ रही है। रोहिणी नक्षत्र भी इसी दिन है और इसी दिन कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है। तो पूरे देश में भगवान श्री कृष्ण जी की जन्मोत्सव का धूम मचेगा इस बार 19 अगस्त को। और जन्माष्टमी के दिन यानी कि कई सारे विशेष योग बन रहे हैं, विशिष्ट योग बन रहे हैं। इस बार अष्टमी और रोहिणी नक्षत्र का एक साथ होना दुर्लभ योग बनता है। इसे जयंती योग भी माना जाता है। द्वापर युग में जब भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था तभी से जयंती ये मनाई जा रही है, इसलिए इस बार का जन्माष्टमी बहुत खास माना जा रहा है। जैसे कि श्रावण माह में भगवान शिव की पूजा होती है, उसी तरह से भाद्रपद माह में भगवान श्री कृष्ण जी की आराधना का विधान है। क्योंकि रात्र के 12 बजे भगवान श्री कृष्ण जी का जागरण, भजन, पूजन, अर्चन करते हैं भक्त और भगवान श्री कृष्ण जी पाँच हजार दो सौ सैंतालीस यानी कि बार जन्मोत्सव ये मनाया जाएगा इस बार, क्योंकि भगवान कई हजार पूर्व पहले जन्म लिए थे, द्वापर में जन्म लिए थे और अब इस बार जो इस बार ये जन्माष्टमी मनाई जाएगी ये 19 अगस्त को मनाई जाएगी। 19 अगस्त 2022 दिन रहेगा, शुक्रवार रहेगा। जन्माष्टमी के दिन तुलसी के छोटे-छोटे प्रयोग किए जाते हैं जीवन को बेहतर बनाने के लिए। अगर धन की कमी, संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही, विवाह नहीं हो पा रहा, नौकरी व्यापार नहीं चल पा रहा, तब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग आपके जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा। दोस्तों, तुलसी हम सभी के लिए अनजान नहीं है। तुलसी हमारे घर में रहती है, हम उनकी पूजा करते हैं, प्रातःकाल जल अर्पण करते हैं और शाम के समय दीपदान करते हैं। तुलसी का प्रभाव इतना अधिक है कि तुलसी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि की वृद्धि होती है, घर में धन धान की वृद्धि होती है। भगवान श्री कृष्ण जी, हरि विष्णु, माता लक्ष्मी जी की कृपा स्वतः ही उस घर पर बनी रहती है जिस घर में तुलसी रहती है, तुलसी की पूजा होती है। और खासकर जन्माष्टमी के दिन अगर आप तुलसी का पत्ता चुपचाप रख दे इस जगह तो सोने पे सुहागा। भगवान श्री कृष्ण जी आपके सात पुश्ते गरीबी मिटा देंगे और सात पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज। तुलसी की पूजा इस दिन की जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे विशेष उपाय के बारे में बताएंगे। अगर हम बात करते हैं तुलसी की तो देखिए, सदा धन का आगमन बना रहता है, इससे समृद्धि बनी रहेगी, घर में सुख समृद्धि वैभव बना रहेगा, माता लक्ष्मी कृपा बनी रहेगी, व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में वृद्धि होगी, मनचाहे वर की प्राप्ति होगी इस उपाय को करने से। और अगर किसी भी तरह के नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में है तो वह दूर होती है। मन में किसी तरह के नकारात्मक विचार आते हैं तो वह दूर हो जाते हैं। परिवार में कलह क्लेश दूर होते हैं। और अगर आपकी संतान किसी तरह से बहुत जिद्दी हो गई है या फिर पढ़ाई में उसका मन नहीं लग रहा तो पढ़ने में भी मन लगेगा और बच्चे समझदारी से काम करेंगे। वो चीज़ें याद नहीं कर पाते जो उनको ज़रूरी है, यानी कि उनकी मेमोरी पावर कम हो गई हो, हो गई है तो ये उपाय तुलसी का ज़रूर करें। तो आज की ये जो उपाय है बहुत ही चमत्कारिक, बहुत ही अचूक, बहुत ही सरल उपाय है। इन्हें करने से हमारे जीवन की सभी प्रकार की जो बाधाएँ हैं वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, जो उपाय है धर्म ग्रंथों में बताए गए हैं, तुलसी के यानी कि उपाय ये हमारे धर्म ग्रंथों में बताए गए हैं, जिन्हें करने से जीवन की बाधाएँ दूर होती है और सुख सौभाग्य की वृद्धि होती है। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा यानी कि काम की है। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, क्योंकि इस उपाय को करने से हमारे जीवन में समृद्धि आती है, सुख शांति और वैभव का वास होता है। तो आज की वीडियो आपको पूरी देखनी चाहिए और ये उपाय आपको अवश्य करने चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। कमेंट में लिखेगा जय श्री कृष्ण, और जो भक्त प्रेम करते हैं भगवान श्री कृष्ण जी से वो जरूर लिखेंगे जय श्री कृष्ण। और साथ ही यदि पसंद आएगी वीडियो तो लास्ट में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, तुलसी हम सबके घरों में होती है और तुलसी का प्रभाव भी हम सभी जानते हैं। किसी भी तरह के इन उपायों को अगर हम करते हैं तो हमें लाभ अवश्य प्राप्त होता है। बस हमें ज़रूरत है कि हम पूर्ण विश्वास से इस उपाय को करें, श्रद्धा भाव से करें, तो ये उपाय हमारे लिए चमत्कारिक रूप से काम करते हैं। बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले उपाय की कि आपको संतान प्राप्ति के रूप में और आपके घर में सुख समृद्धि के लिए क्या करें, तो एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। तुलसी का पत्ता भगवान श्री जी श्री कृष्ण जी की पूजा के समय आप उन्हें अर्पित करें। धन संबंधित सभी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। वही तुलसी का पत्ता चुपचाप उठाकर धन के स्थान पर रख दें, यानी कि पहले भगवान श्री कृष्ण जी को अर्पण करें फिर उठाकर रख दें तो विशेष लाभ होगा। तो चलिए जानते हैं छोटे छोटे प्रयोग कौन कौन से। देखिए, जन्माष्टमी का दिन, इस दिन आप अपने घर के सुख समृद्धि को वापस ला सकते हैं। अगर आप अपने घर से कलह क्लेश दूर करना चाहते हैं तो तुलसी का पौधा के सामने एक घी का दीपक जरूर जलाइएगा और ओम नमो भगवते वासुदेवाय, फिर वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए तुलसी की ग्यारह बार परिक्रमा करें। आपके घर में सुख समृद्धि आएगी, शांति आएगी, आपके धन की स्थिति ठीक बनी रहेगी। तो आप इस दिन भगवान श्री कृष्ण जी को पंचामृत में तुलसी के पत्ते डालकर उनको स्नान जरूर कराएं, आपको अधिक लाभ होगा। और अगर नौकरी में कोई किसी तरह की परेशानी है तो तुलसी के पौधे पे लाल चुनरी या फिर लाल धागा, मौली धागा अर्पित करें इस दिन। ऐसे करने से नौकरी की समस्याएं समाप्त हो जाती है। अगर हर तरह से आप चाहते हैं कि चारों तरफ से आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहे तो जन्माष्टमी के दिन एक तुलसी का पौधा अपने घर में जरूर लगाइएगा।
अपने हाथों से आपकी सभी परेशानियाँ समाप्त हो जाएगी और धन की मुश्किलें ज़्यादा हो, पैसे कहीं फंस गए हैं, तब तुलसी का पौधा जन्माष्टमी के दिन किसी मंदिर में रखाएँ। ऐसा करने से आपका फंसा हुआ रुका हुआ धन वापस मिल जाएगा। अगर संतान की सुख समृद्धि की प्राप्ति चाहते हैं या फिर संतान आपकी जिद्दी है तो इस दिन आप एक तुलसी का पत्ता भगवान श्री कृष्ण जी को अर्पित करें और ऐसा करने से संतान सुख की प्राप्ति जल्दी होगी। आप चाहें तो तुलसी के पत्ते का माला बनाकर उनको पहना दें तो संतान की प्राप्ति यानी कि जो समस्याएँ हैं वो समाप्त होगी, जल्द संतान की प्राप्ति होगी और जीवन में धन, मान सम्मान यह सब कुछ बढ़ेगा। तंत्र शास्त्र के अनुसार तुलसी मंगल ग्रह के साथ जुड़ी है, इसलिए अगर आप तुलसी का पत्ता जन्माष्टमी के दिन अपने पर्स में या फिर तिजोरी में रखते हैं एक पत्ता भी, तो पैसे के पैसे को ये आकर्षित करता है। साथ ही आप जहाँ भी पैसे का लेखा जोखा करते हैं एक तुलसी का पत्ता वहाँ रख सकते हैं। इस दिन एक या दो पत्ता ऐसा करने से आपके पास धन की कमी नहीं होगी। आपके साथ पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज। आप चाहते हैं आपका व्यापार बढ़िया से चले, व्यापार तेजी से चले, आप चाहते हैं कि हर तरह से चमत्कार हो, तो आपको एक चमत्कारिक उपाय जरूर करना चाहिए। आप अपने व्यापार में चल रही परेशानियों से और यानी कि दिक्कतों को दूर करते हैं, कर सकते हैं। व्यापार में उन्नति आपको प्राप्त होगी। अगर व्यापार नहीं चल रहा, पैसों की कमी आ रही, घर में धन का अभाव होता जा रहा, तो ऐसे में आप किसी भी यानी कि चूंकि जन्माष्टमी के दिन अगर आप ये उपाय करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जन्माष्टमी के दिन आप तुलसी के नीचे जो घास होती है उस घास को आप लेकर अपने धन के स्थान पर रख दें तो इससे भी विशेष लाभ होगा और विशेष लाभ होगा, पूरे घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। तुलसी का पत्ता जन्माष्टमी के दिन आप पांच पत्ते लेकर पहले तो भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों में रख दें, फिर पंचामृत बनाएं, दूध, दही, शहद, मिश्री और उसमें थोड़ा सा तुलसी दल डालें और थोड़ा सा उसमें यानी कच्चा दूध का पंचामृत बनता है और उसमें तुलसी दल डाल के फिर आप इसका सेवन कर लें तो जितने भी समस्याएं हैं, कष्ट हैं, विपदाएं हैं दूर होंगी, रोगों से मुक्ति मिलेगी। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जन्माष्टमी के दिन तुलसी का पत्ता आप उनके चरणों में रख दें और फिर उसी तुलसी के पत्ते को उठाकर आप अपने तिजोरी में, धन के स्थान पे, अलमारी में चुपचाप रख दें। किसी से बोले ना, टोके ना, कोई यानी कि कोई भी बोले ना, चुपके से रख दें तो आपकी सात पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी, धन संबंधित समस्याएं खत्म हो जाएंगी, धन का अभाव खत्म हो जाएगा, धन आगमन के स्रोत बने रहेंगे, धन तेजी से बढ़ेगा घर में। तो तुलसी के छोटे छोटे प्रयोग जन्माष्टमी के दिन करते हैं तो धन की समस्याएं तो दूर होगी, घर से कलह कलेश खत्म होंगे। और आप चाहते हैं कि आपके सभी मनोकामना पूर्ण हो, सभी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए आपको जन्माष्टमी के दिन तुलसी का एक चमत्कारिक उपाय जरूर करना चाहिए। तुलसी के यानी कि पेड़ में आप क्या करें कि तुलसी के पेड़ में आप एक पीले कपड़ा ले लें और उसमें एक रुपये का सिक्का दो सुपारी, दो लौंग, दो इलायची रख दें और पाँच तुलसी के पत्ते तोड़कर उसमें रख दें और फिर आप इसे भगवान श्री कृष्ण जी के पास रख दें और एक दीपक जलाकर तीन बार इसे उल्टे बार के और फिर ले जाकर अपने धन के स्थान पर तिजोरी में चुपचाप रख दें। पैसे की कमी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। शत्रु बाधा और मुक्ति के लिए आप क्या करें कि तुलसी के पत्ते को आप तीन पत्ते, पाँच पत्ते तोड़ लें और जितने शत्रु हों उतने पत्ते तोड़कर और शत्रुओं का नाम लेकर आप किसी तिराहे चौराहे पर जाकर जन्माष्टमी के दिन फेंक दें, शत्रु कदमों पर होगा, बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। तो आपको ये उपाय ज़रूर करने चाहिए जन्माष्टमी के दिन तुलसी के पत्ते का अगर आप ये उपाय करते हैं तो समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। भगवान श्री कृष्ण और राधा जी, रुक्मणी जी, माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर परिवार में बनी रहेगी। सदैव आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा, धन के स्रोत बने रहेंगे, कभी भी धन की कमी होगी ही नहीं। धन संबंधित समस्याएँ आपकी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, तुलसी का पत्ता चुपचाप आपको रख देना है इस जगह पर, आपकी आने वाली सात पीढ़ियां तक रुपए पैसों में करेगी राज। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को आप इतना शेयर करिएगा कि सभी दोस्तों के बीच ये वीडियो ज़रूर पहुंच जाए। कमेंट में ज़रूर लिखिएगा जय श्री कृष्ण, भूलिएगा मत, और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। जय श्री कृष्ण, राधे कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी।